तो नमस्कार दोस्तों, वेलकम है आप सबों का मेरी इस Organic green garden चैनल पर, जिसे आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल यूट्यूब चैनल पर। और साथ में ये उम्मीद भी रखता हूँ कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे और आ, मेरी वीडियो के भी काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, हम आज बात करने वाले हैं ब्रोकली, जो कि एक गोभी की ही प्रजाति है। आज हम broccoli ki seedling कर सकते हैं और छोटे पैमाने पे हम सीडलिंग करने के लिए आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप अपने घर पे ब्रोकोली की सीड सीड को नए पौधे बना सकते हैं। और आपके घर पे जो बाड़ी है या छोटी सी बगीचे है तो वहाँ पर आप इस वेजिटेबल को ग्रो कर सकते हैं, उगा सकते हैं। वैसे ब्रोकली आज काफ़ी फेमस हो गई है, हर जगह पे ब्रोकली का फसल उगाया जा रहा है काफ़ी तेज़ी से। और आज अगर हम बात करें तो लगभग चार से पाँच साल पहले से ही अब इसकी खेती काफ़ी अधिक होने लगी है, लगभग हर जगह इसकी खेती की जा रही है। अगर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड में काफ़ी तेज़ी से इसकी फसल उगाई जा रही है और और सभी जगह इसकी आ, आ, जो गोभी है आयात भी हो रहे हैं और लोग खा भी रहे हैं। तो मैं मैंने भी ये सोचा कि क्यों ना हम अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को आ, इसकी सीडलिंग बता दें, जो कि जो जिसके पास छोटी सी जगह है, बाड़ी है या छोटी सी जो गार्डन है, उस जगह पे आप ब्रोकली का सीड लगा सकते हैं, इसकी पौधे तैयार कर सकते हैं और इसका सब्जी भी उगा सकते हैं। और वो उन दो, दोस्तों के लिए जो गमले पे वेजिटेबल उगा उगाना चाहते हैं तो 12 इंच की गमले के लिए काफ़ी परफेक्ट होगा ब्रोकली की सीड्स। ब्रोकली का पौधा आप उस पर लगा सकते हैं। आप आप उसकी सॉइल मीडिया अगर सही से बना पाते हैं तो उस पर भी आप ब्रोकली पा सकते हैं। बिल्कुल गमले में भी आप ब्रोकली का अच्छे साइज पा सकते हैं। इसकी वीडियो मेरे पिछले साल ऑलरेडी मेरी चैनल पे मौजूद है, आप वहां से उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। मैं इस वीडियो के अंत पे उसका लिंक मैं डाल दूंगा। तो दोस्तों, ब्रोकली एक तरह का सब्जी है जिसे हम खाने के लिए उपयोग करते हैं, लेकिन इस स्वाद आ, स्वाद का बात करें तो फूल गोभी से इसका स्वाद कुछ अलग होता है। लेकिन ब्रोकली में काफ़ी सारे पोषक तत्व पाते पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं, फ़ायदेमंद है। हाँ, वैसे ब्रोकली को आ, आ, अगर हम बोले तो एक लोकप्रिय सब्जी नहीं है, लेकिन आ, इसका जो गुण है, इसकी जो गुणों का खजाना है, तो हम ये इस बात से इनकार नहीं कर सकते हैं कि इस ये एक गुणों से भरपूर सब्जी है। इस पर काफ़ी सारे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं, आ, मिलते हैं। इससे हमारे शरीर पे काफ़ी सारी न्यूट्रिशन हमें मिल सकती है। तो मित्रों, अगर हम इसकी पोषक तत्व का अगर हम बात करें तो इस पर काफ़ी सारी न्यूट्रिशंस होती है, जैसे protein, calcium, carbohydrate, iron, vitamin, vitamin C और विटामिन ए जो है काफ़ी मात्रा पे इस पे मौजूद होते हैं। और कई भी और कई दूसरे पोषक तत्व भी मौजूद होते मौजूद है जो कि हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद है। तो ऐसे सब्जी को हमें ज़रूर उगाना चाहिए। तो चलिए आज हम इसकी सीडलिंग ज़रूर करेंगे और किस तरह से इसकी सीडलिंग की जाती है मैं आपको डिटेल में बता बात करेंगे। अगर बीज की बुआई का जो समय है, उस समय का अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो उत्तरी भारत की जो मैदानी क्षेत्र में क्षेत्र है उस जगह पर सितंबर से अक्टूबर तक इसकी खेती की जा सकती है। और और दोस्तों जो पहाड़ी क्षेत्रों में इसकी बुआई की बात करें तो जुलाई से अगस्त तक की जाती है। और और जबकि अधिक जो पहाड़ी क्षेत्र वाले जो इलाके होते हैं वहाँ पर अगर उसकी समय का बात करें तो जो गर्म की मौसम होती है, जैसे मार्च से अप्रैल तक इसकी वहाँ पर खेती की जाती है। हाँ, लोग इसे गर्मी में भी आप इसकी खेती करने लगे हैं, जो कि इसकी हर समय हमें ब्रोकली मिल सकती है। और अब तो हाइब्रिड का हाइब्रिड का ज़माना आ गया है। लोग आ, साल में इसकी खेती तीन से चार चार बार इसकी खेती कर ली जा रही है, लोग कर रहे हैं। दोस्तों अगर हम मिट्टी का बात करें कि किस तरह की मिट्टी में इसकी खेती अच्छी तरह से की जाती है और इसका जो जो फूल बनेगी किस मिट्टी पे अच्छी बन पाती है, तो मिट्टी का अगर हम बात करें तो अच्छी खेती के लिए इसकी ऐसी मिट्टी चाहिए जो जिस पे जल अवशोषित करने का जो क्षमता हो अधिक हो और जो कार्बनिक जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, जैसे सड़े गले जो आ, आ, घास हो, पत्ता हो, इस तरह की गले जो सड़ गल जाती है उसे हम कार्बनिक पदार्थ कहते हैं। उस तरह के मिश्रण वाली आ, जो पदार्थ है और उस तरह के पदार्थ से जो अधिक मात्रा में होती है। और और दोमट मिट्टी और जो थोड़ी जो बालू वाली मिट्टी होती है, कहने का मतलब है दोमट मिट्टी और बालू वाली जो मिट्टी मिक्सअप होती है उस तरह की मिट्टी पे इसकी अधिक खे, खेती की जाती है, जिसका फसल भी अच्छी बनती है उस तरह की मिट्टी पे। बालू मिट्टी, दोमट मिट्टी इसके लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। अगर इस मिट्टी का अगर हम पीएच का मान करें, जो पी पीएच मिट्टी का मान होती है, तो सबसे परफेक्ट पीएच मान जो मिट्टी का लेवल है वो 6.0 से लेकर 6.8 के बीच में जो पीएच मान मिट्टी होती है उस मिट्टी में काफ़ी अच्छी सी ब्रोकली उगती भी है, उसकी पौधे भी काफ़ी अच्छी बनती है और जो फल बनेगी उसके ऊपर में जो फ्रूट बनती है काफ़ी अच्छी बनेगी, बड़े साइज़ पे बनेगी। उसमें जो पोषक तत्व है पौधा सही तरीके से वो जड़ के माध्यम से ले पाती है। तो ऐसे पीएच मान पे काफ़ी अच्छी सी सब्जी उगाया जा सकता है। लगभग हर तरह का सब्जी इस पीएच मान जो है उस तरह का मिट्टी जो लेवल है उस पर ये ब्रोकली की खेती काफ़ी अच्छी भी होती है। दोस्तों इसके क्लाइमेट का अगर बात करें तो अधिकतर खेती इसकी ठंडी वाली मौसम मौसम में की जाती है। जो रबी का जो मौसम होती है, रबी का जो खेती की जाती है उस मौसम में ब्रोकली का खेती काफ़ी अधिक अच्छी से हो पाती है। उसकी फसल अच्छी बन पाती है, जो फूल बनेगी बिग साइज पे बनती है, बड़ी साइज पे बनती है। तो ठंडी के लिए इसके लिए जो मौसम है काफ़ी उपयुक्त माना जाता है। उस समय ब्रोकली अच्छी तरह से बन पाती है। गर्मी में इसकी फसल उगाया जा सकता है, लेकिन इसकी जो फूल की जो साइज होती है, ऊपर का जो फ्लावर बनती है वो काफ़ी छोटी बन पाती है। लेकिन अब गर्म मौसम में भी इसका खेती किया जा रहा है, हाइब्रिड किस्म का आ गई है और लोग गर्म वाली मौसम में, गर्म इलाके में भी अब इसकी खेती की जाने लगी है। अगर हम, अगर हम सर्दी वाली मौसम में अगर इसका टेम्परेचर का बात करें तो लगभग 10 से 18 सेंटीग्रेड जो, जो तापमान है इसके लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। 10 से 18 डिग्री सेल्सियस पर यह काफ़ी अच्छी से ग्रोथ करती है। ठंडी वाली जगह में इसकी फसल अच्छी हो पाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम जल्दी से इसका सॉइल मीडिया बना लेते हैं। फ्रेंड्स, हम जो ये मीडिया आपको बता रहा हूँ, छोटे माध्यम में जो छोटे, छोटे तौर पे जो खेती करना चाहते हैं, जो बाड़ी पे अपने जो बगीचा है, जो बाड़ी है, उस जगह पे अगर लगाना चाहते हैं तो मैं उसके लिए ये सीडलिंग के लिए आपको ये वीडियो जो वीडियो है आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इसके लिए आपको गार्डन सॉइल लेनी है। इसके लिए हमें 70% अपनी गार्डन सॉइल लेनी है, जो हम जिस एरिया पे रहते हैं उस जगह की आपको 70% गार्डन सॉइल लेनी है, मिट्टी लेनी है 70%, बीस परसेंट आपको बालू लेनी है, सैंड जो नदी पे जो बालू होती है उसे आप बीस परसेंट ले, बीस परसेंट आप सैंड ले लें और 10% आप कोकोपीट लें ताकि मिट्टी थोड़ी सी लाइट, लाइट वेट हो सके। मिट्टी हार्ड मिट्टी में इसकी सीडलिंग सही से हो नहीं पाएगी, जब आप ट्रांसप्लांट करना चाहोगे तो उसकी जड़ टूट सकती है, इसलिए हमें इसकी मिट्टी काफ़ी हल्की बनानी पड़ती है। तो इसके लिए हमें कोकोपीट मिलानी होगी। 10% आप कोकोपीट लें, 70% आप मिट्टी लें और 20% सैंड लें, जो रिवर सैंड होती है, जो बालू होती है, वो इस तरह की मिक्सअप आप इसके तैयार करें। चलिए इसको हम मिला लेंगे और आ, कुछ फंगीसाइड लें ताकि इसकी मिट्टी पे जो कीट पनपते हैं वो कीट नहीं बन पाए। तो छोटी सी मात्रा पर इस पे हम थोड़ी सी स्प्रिंग, स्प्रिंकल कर लेंगे। हाँ चलिए शुरू है। आ, इसकी फंगीसाइड थोड़ी सी हमें मिला लेंगे ताकि फंगस ना बन पाए और कीट का भी आ, इस पर अटैक ना हो पाए। चलिए हम मिला लेंगे इस मिट्टी को, फिर आपसे मिलते हैं। चलिए कोकोपीट भी इस पर हम मिला लेंगे और इसकी मिट्टी जो लाइट वेट हो जाएगी, काफ़ी हल्की हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हमें इसकी ड्रेनेज, ड्रेनेज होल जो होती है, जो इसकी ड्रेनेज होल की जो सिस्टम है काफ़ी अच्छी बनानी होगी ताकि पानी अच्छी सी ड्रेनेज हो पाए और हाँ जिससे कि पानी ड्रेनेज होल से पानी सही से निकल पाए। उसके लिए हम कंकड़ भी डाल सकते हैं या कोको कोयर, कोयर की जो होती है वो कोको कोयर भी आप डाल सकते हैं। इस पे पानी तुरंत ड्रेनेज हो जाती है। तो कुछ इस तरह से हमें ड्रेनेज होल को बनानी है और चलिए इस पे हम मिट्टी डाल लेंगे एक लेयर, उसके बाद आपसे हम मिलते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, मिट्टी को मैं इस पॉट पे फिल कर लिया हूँ और अब बारी है seedling की। तो आप देख सकते हैं इस seedling मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी, जो अमेज़ोन से मैंने इसका परचेज़ किया था, जो कि ये अभी पुरानी हो चुकी, लगभग दो साल पुरानी थी। आ, पिछले साल मैंने इसे परचेज़ किया था, तो आ, जब मैं इसे परचेज़ किया था तो मुझे दो पैक मिल गई थी, तो एक पैक मैंने यूज किया था और छोड़ दिया था, जो कि आप अभी देख सकते हैं। मैं इस seedling को ग्रो करूंगा और देखूंगा कि ये अभी सही से जनरेट हो पाएगी या नहीं, ये पौधे बन पाती है या नहीं। अगर आप ऑनलाइन इसका परचेस आप करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के एंड में अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप इसे देख सकते हैं। और इधर आप देख सकते हैं मैरीगोल्ड, जो कि मैंने seedling इसकी आज कर ली है। इसकी भी वीडियो मैं बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करूंगा और आप वहां से इस वीडियो को देख सकते हैं, जो कि बिग साइज पे इसकी मैरीगोल्ड की जो फ्लावर होती है काफ़ी बिग साइज पे खिलेगी। तो इसकी भी seedling आप, आप आसानी से अपने घर पे कर सकते हैं, जो कि इसकी कीमत अगर हम बात करेंगे तो लगभग ये हमें निन्यानवे रुपये लगी थी, यानी कि सौ रुपये के परचेस पे आई थी, जो कि प्रिंट इसकी तीन सौ अस्सी दी गई है। और इस पर बीज का जो मेंशन किया हुआ है पच्चीस सीड्स मिलेंगे, जो कि पच्चीस से काफ़ी थोड़ी ज़्यादा थी। तो फ्रेंड्स अभी बारी है ब्रोकली की। चलिए इसको हम खोलते हैं और इसकी सीड देख लेते हैं कि क्या कंडीशन है, क्या सीड की इसकी क्वालिटी सही अभी तक है कि नहीं। चलिए हम बीज को काट लेंगे, यहाँ से इसे कट करेंगे किसी तेज़ चाकू या आप कैंची के मदद से इसे काट सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने इसे फाड़ के कट कर लिया हूँ और अब इसके निकालते हैं सीड हम। तो इसकी सीड्स हम निकाल लेंगे, देखेंगे कि क्या कंडीशन है इसकी सीड्स के। और तो काफ़ी अच्छी बीड्स अभी भी सीड इसकी सही इसकी पैकिंग होती है, जो कि काफ़ी अच्छी अभी भी सीड इसकी है। तो चलिए चलिए हम सीड से निकाल लेते हैं एक प्लेट में, जो कि ये काफ़ी होंगे इस पॉट के लिए। मित्रों ये देखने में काफ़ी वही बीज लगती है जो साधारण फूल को भी होती है, उसी का सीड जैसी लगती है, लेकिन ये ब्रोकली का सीड है। अब इसके बारी है हमें फंगिसाइड से इसे उपचार कर लेंगे ताकि कीट का जो प्रकोप होगा वो उस पर नहीं हो पाएगी, तो सभी सीड इस पर जर्मिनेट हो पाएंगे। थोड़ी सी स्प्रिंकल कर लेंगे, जो कि एक कॉटेज बन जाएगी सीड्स पे। और जब इसे हम मिट्टी पे ग्रो करेंगे तो लगभग हर सीड्स एक नई प्लांट बन पाएगी। इस पे कीट का अटैक वैसे जहाँ तक हमें लग रही है नहीं हो पाएगी। तो कुछ इस तरह से हमारी सीड आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी एक काटस चढ़ गई है। जैसे हम सीड जो हाइब्रिड किस्म की जो लेते हैं उस तरह के सीड ये बन चुकी है।
तो हम देख सकते हैं कितनी अच्छी से इसकी कांटे चढ़ गई। जैसे हम हाइब्रिड का सीड जो लेते हैं जो पैकेट से हम जब फाड़ते हैं तो उसी तरह के सीड्स निकलते हैं। तो वो एक फंगिसाइड का ही कांटे चढ़ी होती है जो कि कीट का असर उस पर बहुत कम हो पाती है। तो चलिए, बहुत अच्छी सी सीड हो चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया सी इसकी पट। चलिए फ्रेंड्स, आप इस सीड्स को हम इस पर स्प्रिंकल कर लेंगे कुछ इस तरह से, इस तरह से स्प्रिंकल कर लेंगे पूरी। और कुछ थो, और थोड़ी सी दूरी पे देना ताकि जब हम बीज को ट्रांसप्लांट करें तो उस पर प्लांट निकालने में हमें दिक्कत ना हो और एक अच्छी प्लांट बन सके। अगर दूरी अगर आप देते हैं तो उसकी रूट बॉन्डिंग नहीं होगी, रूट अच्छी से फैलाव करेगी, जो कि प्लांट काफ़ी अच्छी होगी, मजबूत होगी, हेल्दी होगी। वैसे प्लांट बहुत जल्दी हमारे गार्डन पे लग जाएगी, उस पर कीट का अटैक कम हो पाता है, क्योंकि पहले से जो पौधे रोगग्रस्त होंगे तो वो पौधे सही से बन नहीं पाएंगे और हमारे जो कि गोभी का जो प्लांट है वो सही बन नहीं पाएगी। तो कुछ इस तरह से दूरी बनानी है, जैसे देख सकते हैं आप बड़ी अच्छी तरह से ये स्प्रिंकल हो चुकी है। अब बारी है इस पर एक पतली लेयर हमें चढ़ानी होगी, जो कि वही मिट्टी होगी, और हल्की हल्की लेयर इसे हमें बनानी है, पतली लेयर बना लेनी है कुछ इस तरह से। हाँ, इस तरह से पतली लेयर बनानी है ताकि धूप इस पर जब बने तो इस पर डायरेक्ट धूप ना लगे, क्योंकि इसकी टिश्यूज जो होती है डायरेक्ट धूप लगने से प्लांट सही से जनरेट नहीं हो पाएगी। तो तैयार है फ्रेंड्स, देख सकते हैं मिट्टी की एक पतली परत मैंने चढ़ा दी है। और अब बारी है इस पर हल्की पानी का स्प्रे करेंगे। ज़्यादा धार हमें नहीं बनानी है, पतली लेयर बनानी है। जो स्प्रे बोतल है तो आप उस पर पतली लेयर बना सकते हैं, या आप छोटी से बड़ी सी प्लेट ले और प्लेट के माध्यम से पानी आप उस पर पूरी डाल दें और ये प्लेट रख दें, जो कि इसकी जो ड्रेनेज होल होती है वहाँ से पानी को ये धीरे धीरे मिट्टी एब्जॉर्ब कर लेगी। उससे ये उससे क्या होगा कि मिट्टी सही पे बनी रहेगी और प्लांट भी हमारे सही से बन पाएगी। ऊपर से जब मिट्टी हम देते हैं तो हो सकती है कि सीड अपने जगह से हट सकती है, मिट्टी जगह से हट सकती है, जिससे प्लांट हमारे सही नहीं बन पाएगी। वैसे चलिए अभी हम ऊपर से स्प्रे करेंगे, एक पतला लेयर बनाएंगे, जैसे आप दिखला देता हूँ मैं आपको। हाँ, ये जो हमारी बोतल है, स्प्रे बोतल, आप देख सकते हैं इसकी धार जो है इस तरह से पतली धार बनानी है और हमें इसे हल्की गीली करनी है, पूरी वेट नहीं करनी है, क्योंकि पूरी वेट गीली कर देंगे तो मिट्टी बैठ जाएगी, थोड़ी हार्ड हो जाएगी, जिससे हो सकती है हमारी मिट्टी जो सीड्स है सही से जर्मिनेशन हो ना पाए। तो इस तरह से पानी का एक पतली लेयर चढ़ा देनी है। अब इसे हमें ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पर दिन के करीब दो से तीन घंटे अगर इसे धूप सही मिल पाएगी तो जो प्लांट है काफ़ी अच्छी बनेगी, मजबूत बन पाएगी। और ये लगभग हमारी प्लांट चार से पाँच दिन के अंदर नई प्लांट इस पर जर्मिनेट हो जाएगी, जर्मिनेशन जो है वो हो जाएगी चार से पाँच दिन के बाद और करीब 20 से 25 दिन बाद इसकी प्लांट हमारे हमें ट्रांसप्लांट करने के काबिल हो जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले चैनल को और बेल, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हर वीडियो मेरे अपडेट वीडियो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिल पाए। तो चलिए फिर मिलेंगे, good bye and see you.